नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आज मैं फिर से आपके लिए एक बहुत अच्छी और प्यारी सी वीडियो लेकर आई हूँ। मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई नई वीडियो के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। तो जल्दी चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरी आज की वीडियो बिग बॉस के ऊपर है। जिनकी पिक्चर आपको वीडियो में दिखाई दे रही है, उन कंटेस्टेंट्स को तो आप अच्छी तरह से ही जानते हैं, munnawarfaruqui। ये अभी अभी कंगना रनौत का शो, लॉकअप शो के भी विनर रह चुके हैं, तो इसी आधार पर इन्हें बिग बॉस में इनवाइट किया गया था। इनका मानना है कि इनको कई बार इनवाइट किया गया है, वो बोल भी चुके हैं कई बार। अब ये पेशे से स्टैंड अप कॉमेडियन है। इन्होंने अभी काफ़ी ग्रूम किया है अपने आप का, इनका कैरियर एकदम बूम पे आया है। ये एक यूट्यूबर हैं, काफ़ी मिलियंस में इनके फॉलोअर्स हैं। तो इनकी आजकल जब से ये ट्रेंड में आए हैं तो इनकी एक वीडियो ना काफ़ी वायरल हो रही है जब से ये बिग बॉस में गए हैं, कि इन्होंने ना अपनी कॉमेडियन में, जैसे कॉमेडी की मिमिक्री करते टाइम इन्होंने क्या हिंदू धर्म का बहुत मजाक उड़ाया है। तो और अचानक से ना सोशल मीडिया पर इनकी कुछ वीडियोस काफ़ी वायरल हो रही हैं, जो कि आप ऊपर स्क्रीन पर देखिए, फिर आगे बात करते हैं।
मेरा पिया घर है और Ram ji, Ram ji don't give fuck about your पिया। इसलिए मेरा पिया घर है राम जी, मैं चौदह साल से खुद घर नहीं गया।
और बड़े दुख की बात है कि बहुत से लोग इस कॉमेडी को वहाँ पर बैठकर इंजॉय कर रहे थे। हमने इनकी इतनी वीडियोस देखी हैं, लेकिन कभी इनको इस्लाम धर्म या किसी अदर धर्म का मजाक उड़ाते हुए हमने नहीं देखा। और इन्हें इस चीज़ के लिए गिरफ्तार भी किया गया था, क्योंकि हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाना इन्हें बहुत आसान लगता था। मुझे तो ये कतई पसंद नहीं था स्टार्टिंग से, आप लोगों का पता नहीं मुझे, क्योंकि क्योंकि मुझे ऐसे ना बहुत पसंद नहीं आते ऐसे लोग जो हमारे धर्म का मजाक उड़ाएं। उसमें रो के दिखा रहे हैं बिग बॉस में। इनका पास्ट कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं रहा, इनकी वाइफ भी इनको छोड़कर चली गई। ये तो देखो ऊपर वाले के हाथ में है, ऐसा बोल देते हैं। इनके अभी कुछ ही महीनों पहले ही इन्हें अपने बेटे की कस्टडी मिली है, क्योंकि वाइफ ने कहीं और शादी कर ली इसलिए। तो इनका पास्ट कोई ज़्यादा खास नहीं रहा। इनके बिग बॉस जाने के बाद ही ये वीडियोस वायरल हुई हैं। अब हमें नहीं पता वो अचानक से कहाँ से सोशल मीडिया पर आ गई, इन्होंने बनाई होंगी तभी तो आई हैं। और ये बात उठती है ये कि ये हमेशा कहते हैं कि मैं हिंदू धर्म को भी बहुत मानता हूँ और मुस्लिम धर्म को भी मैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देता हूँ। तो भाई हमें तो कहीं नज़र नहीं आ रहा, जिनको नज़र आ रहा है वो इनको बिग बॉस में वोट कर दें। और भाई वैसे मानना पड़ेगा लोग जीतने के लिए क्या क्या नहीं करते। स्टार्टिंग में इमोशनल कार्ड खेल दिया, अभी तो हफ्ता भी नहीं हुआ ढंग से, इतने में रोना धोना मचा दिया, याद आ रही वो आ रही, फिर आते क्यों आ? और फिर बिग बॉस में आगे रोना ही था तो भाई फिर अपने घर ठीक थे, अपने बच्चों को टाइम देते। इतने टाइम से आपने उसे, इतनी मुश्किलों से आपको वो मिला तो उसे टाइम दो, फिर यहाँ रो के क्या दिखा रहे हो?
हम तो इनके लड़कियों की तरह के इमोशनल ड्रामे देख के बिल्कुल पक गए हैं। अब देखते हैं बिग बॉस में ये कितने दिन टिकते हैं। अब भाई रिक्वेस्ट है इनके प्यारे प्यारे फ़ैन से, जो इनके फ़ैन हैं और जो इनकी बकवासों को सुनते हैं, वो वो हमें बताएँ कि बिग बॉस में कितने दिन तक टिकने वाले हैं। हम हिंदुओं का ना दिल बड़ा सॉफ्ट है। क्या है कि इन्होंने सॉरी वॉरी बोल दी वीडियो के बाद राजू श्रीवास्तव से, तो फिर इसलिए हम हिंदू हैं, हमारा काम है माफ़ करना। हम ऐसे लोगों को माफ़ कर देते हैं और ना इनको फिर ध्यान देते हैं।
बहुत तेजस्वी लोग हैं हमारे पास।
अब मेरी वीडियो कैसी लगी अब जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ, और ये भी बताओ ये जीतेगा या नहीं जीतेगा, और या फिर रोना धोना ही मचा के रखेगा लड़कियों की तरह। ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में आपको ही बताना है, कोई और नहीं बताएगा, ठीक है। चलो जल्दी से कमेंट करो फटाफट।